जिन्हे नाज है हिंद पर वो कहा है कहा है कहा है कहा है कहा है 1920-1930 के जमाने के साहित की सबसे सटीक आलोचना प्रगतिशील तहरीक से उभर कर आई मुन्शी प्रेमचन ने 1936 की अतिहासिक मीटिंग के प्रेजिदेंशल एड्रेस में कहा था हमें सुन्दर्ता की कसोटी बदलनी होगी अभी तक ये कसोटी अमीरों और विलासिता की धंकी थी हमारा कलाकार अमीरों का पल्ला पकले रहना चाहता था उन्ही की कदरदानी पर उसका अस्तित्व अविलंबित था और उन्हीं के सुक तुक आशा निराशा प्रतियोगिता और प्रतिद्वनविता की व्याक्या कला का उद्देश था ग्रामवासी की देहाती वेजबूशा और तौर तरीखे पर हसना उसका शीन काफ दरुस नहोना या मुहावनों का गलत उप्योग उसके व्यंग विद्द्रूप की स्थाई सामगरी थी वह भी मनुश्य है उसके भी रिदे है और उसमें भी आकांगशाएं है ये कला की कल्बना के बाहर की बात थी इस सूरते हाल को बदलने के लिए प्रोग्रेसिव राइटर्स ने दलित विमर्ष का शुरुवाती प्रवर्तन किया क्रिशन चंदर की कहानी कालू भंगी के कुछ अंश कालू भंगी मैंने इससे पहले हजार बार कालू भंगी के बारे में लिखना चाहा है लेकिन मेरी कलम हर बार ये सोच कर रुख गई कि कालू भंगी के संबंध में लिखा ही क्या जा सकता है भिन भिन कोणों से मैंने उसके जीवन को देखने परखने समझने की कोशिश की है लेकिन कहीं वो टेड़ी रेखा दिखाई नहीं देती जिससे कोई दिल्चस्प कहानी बन सकती हो फिर न जाने क्या बात है हर कहानी का आरंभ करते हुए मेरे मस्तिश्क में कालू भंगी आ खड़ा होता है मुझसे मुस्करा कर पूछता है छोटे साहब मुझ पर कहानी नहीं लिखोगे कितने वर्ष होगए हैं तुम्हें लिखते हुए आठ वर्ष कितनी कहानिया लिखी हैं तुमने साथ और दो बासट मुझमे क्या बुराई है छोटे साहब तुम मेरे बारे में क्यों नहीं लिखते और मैं उत्तर नहीं दे पाता इतना सीधा सपाट जीवन रहा है कालू भंगी का कि मैं उसके संबंध में कुछ भी तो नहीं लिख सकता आज तक कालू भंगी अपनी पुरानी जाडू लिए अपने बड़े बड़े नंगे घुटने लिए अपने फटे फटे खुरदरे बेधंगे पाऊं लिए अपनी सूखी तांगों पर उभरी दरी दें लिए अपने कूलों की उभरी-भरी हड्डियां लिए अपने भूके पेट और उसकी सूखी चमडी की काली सलवटे लिए अपनी मुर्जाई हुई चाती धूल से अटे बालों की जारियां लिए अपने सिकुडे सिकुडे होटो, फैले फैले नथनो, जुर्यों भरे गालो और अपनी आखों के अंधकार में गढ़ों के उपर नंगी चंदिया उभारे मेरे मस्तिश के कोने में खड़ा है लेकिन कालू भंगी की एक बात दिल्चस्प थी, उसका हमारे घर के पास के जंगल के हर पशु पक्षी से परेचे था रास्ते में उसके पाउं तले कोई कीड़ा आ जाता, तो वो उसे उठा कर जारी पर रख देता कहीं कोई नेवला बोलने लगता, तो वो उसकी बोली में उसका उत्तर देता तीतर, रदगला, गोटारी, लाल चिड़ा, हर पक्षी की बोली वो जानता था इस दृष्टी से वो राहुल सांक्रितायन से भी बड़ा पंडित था और फिर वो मक्की का भुटा ऐसा मज़ेदार तयार करता था और उसे इस तरह हलकी आँच पर भूंता था जैसे वो वर्षों से उस भुटे को जानता हो एक मित्व की तरह वो भुटे से बाते करता इस नर्मी और प्यार से उससे पेश आता जैसे वो भुटा उसका अपना संबंधी या सगा भाई हो और लोग भी भुटा भूंते थे लेकिन वो बात कहा कालू भंगी के हातों में पहुँचकर वही भुटा कुछ का कुछ हो जाता और जब वो आग पर सिक कर बिलकुल तयार हो जाता तो बिलकुल एक नई नवेली दुलहन की तरह शादी का जोड़ा पहने सुनहला सुनहला चमकता नज़र आता मुझे कालू भंगी के हाथ के सिके हुए भुट्टे खाने में बड़ा आनन दाता था और मैं उन्हें बड़े मजे से छुप-छुप कर खाता था एक बार पकड़ा गया तो बड़ी थुकाई हुई बिचारा कालू भी पिटा लेकिन दूसरे दिन वो फिर बंगले पर छाडू लिये उसी तरह हाजिर था लेकिन इसके अलावा कालू भंगी मैं तुम्हारे बारे में क्या लिख सकता हूँ मैं यहां के प्रतियक व्यक्ति के बारे में कुछ न कुछ अवश लिख सकता हूँ लेकिन तुम्हारे संबंध में इतना कुछ कुरेदने के बाद भी समझ में नहीं आता कि तुम्हारा क्या किया जाए भगवान के लिए अब तो चले जाओ बहुत सतालिया तुमने मैं एक नई कहानी गढ़ सकता हूँ एक नया मनुश नहीं गढ़ सकता उसके लिए मैं अकेला काफी नहीं हूँ इसके लिए कहानीकार और उसका पढ़ने वाला और गाओं के पटवारी और नमबरदार और दुकांदार और शासक और राजनितिय और मजदूर और खेतों में काम करने वाले किसान प्रत्ये व्यक्ति की लाखों, करोडों, अर्बों, व्यक्तियों की इकट्थी सहायता चाहिए मैं अकेला विवश हूँ, कुछ नहीं कर पाऊंगा जब तक हम सब मिलकर एक दूसरे की सहायता न करेंगे, ये काम न होगा और तू इसी प्रकार अपनी जाडू लिए, मेरे मस्तिश के दरवाजे पर खड़ा रहेगा और मैं कोई महान कहानी न लिख सकूंगा, जिसमें मानव आत्मा का पूर्ण उलास चलक उठे और कोई मेमार महान भवन न बना सकेगा, जिसमें हमारी जाती की महानता अपने शिक्रों को चूले और कोई ऐसा गीत न गा सकेगा, जिसकी गहराईयों में विश्व का सारा रहस्य चलक चलक जाए ये भरपूर जीवन संभव नहीं, जब तक तू झाडू लिए, यहां खड़ा है अच्छा है, खड़ा रह, फिर शायद कभी वो दिन आ जाए कि कोई तुझ से तेरी झाडू छुडा ले और तेरे हाथों को नर्मी से थाम कर इंद्रधनुष के उस पार ले जाए Progressive Writers, Indian People's Theatre Association याने IPTA की थीटर और फिर सिनेमा से भी जुड़े और यथार्त वाद के नए सिनेमा को मजबूत किया महिलाओं के हक, जातिवाद, किसानों और मजदूरों की दुलदशा, वर्क संघर्ष, साम्रदायक्ता, समस्याओं से जूचने के सामोहिक प्रयास ये सब पूरे मुलक के मुद्दे माने गए और नए सिनेमा में दर्शाय जाने लगे खौजा एमद अब्बास, साहिल लुधियानवी, मजरू सुल्तानपुरी, प्रेम धवन, शैलेंड, कैफी आजमी, वीपी साथे, प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट से जुड़े थे बंगाल के अकाल पर 1946 में बनी खौजा एमद अब्बास की मशूर फिल्म धर्टी के लाल के बनाने में इप्टा की यूनिस का बड़ा योगदान है इसी फिल्म से वामिख चौनपुरी का निखा गीत रुक की अगनी कोन भुजाए सूख तये गबतार जिन हाथोंने बोती रोले आज वही कंगाल साथी आज वही कंगाल भूका है भंगाल भूका है भंगाल कोतरियों में गाजे बैदे बनिये साराना सुन्दर नारी भूक की मारी बेचे घर घर लाण सुन्दर नारी भूक की मारी बेचे घर घर लाण चौपट नगरी बार समाले चार तरफ मौचाद साथी चार तरफ मौचा है भंगाल भूका है भंगाल फिल्मी संगीत की बात बिना साहिर लुध्यानवी का जिक्र किये नहीं की जा सकती उन्होंने अवाम की उम्मीदों को फिल्मी गीतों में ढाला ले दे के अपने पास फक्त एक नजर तो है क्यों देखें जिन्दगी को किसी की नजर से हम माना कि इस जमी को न गुल्जार कर सके कुछ खार कम तो कर गए गुजरे जिधर से हम साहिर जन्ता के शायर थे और उन्होंने अपने फन से फिल्मी संगीत और इनकलाबी शायरी दोनों को सवारा उनका लिखा प्यासा फिल्म का मशहूर गीत ये पूचे ये नेलाम घर दिल कशी के ये लुटते हुए कारवा जिन्दगी के कहां है कहां है मुहाफिज खुदे के जिन्हे नाज है हिंद पर वो कहां है और साहिर की एक नज़्म अब तक मेरे गीतों में उम्मीद भी थी पसपाई भी मौत के कदमों की आहट भी जीवन की अगड़ाई भी मुस्तकबिल की किरने भी थी हाल की बोजहल जुमत भी तूफानों का शोर भी था और खुआबों की शेहनाई भी आज से मैं अपने गीतों में आतिश पारे भर दूँगा मद्धम लचकी तानों में जीवट धारे भर दूँगा जीवन के अंधियारे पत पर मिशल लेकर निकलूँगा धर्ती के पहले आचल में सुर्ख सितारे भर दूँगा आज से ऐ मजदूर किसानों मेरे गीत तुम्हारे हैं फाका कश इनसानों मेरे जोग बिहाग तुम्हारे हैं जब तक तुम भूखे नंगे हो ये नगमे खामोश नहूंगे जब तक बे आराम हो तुम ये नगमे राहत कोश नहूंगे मुझको इसका रंज नहीं है लोग मुझे फनकार नमाने मुझको इसका रंज नहीं है लोग मुझे फनकार नमाने फिक्रो फन के ताजिर मेरे शेरों को अशार नमाने मेरा फन मेरी उमीदें आज से तुमको अरपड है आज से मेरे इत तुम्हारे दुख और सुख का दरपड है तुमसे पुवत लेकर अब मैं तुमको राह दिखाऊंगा तुम परचम लहराना साथी मैं बर्बत परगाऊंगा आज से मेरे फन का मकसद जन्जीरे पिगलाना है आज से मैं शबनम के बदले अंगारे बरसाओंगा